Hello students, welcome to my new video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा 9वीं द्वितीय पाक्षिक टेस्ट विषय हिंदी के सभी प्रश्नों का हम यहाँ पर उत्तर देखने वाले हैं, माह अगस्त 2021। तो आपको समझाते हुए चलूँगा, आपको समझते हुए चलना है और वीडियो तो ध्यानपूर्वक देखने के पश्चात और समझने के पश्चात आपको इसके जो लिखित उत्तर है वीडियो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल गई है, लिंक दी गई है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इसके लिखित में उत्तर प्राप्त कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो के लिए नीचे जो लाइक बटन दिख रहा है आप उसे ज़रूर से दबा देना। तो चलिए अब हम वीडियो को आप बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। देखिए छात्रों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपको दिया है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। यहाँ पर देखा बच्चों, यहाँ पर आपको नीचे कुछ सही विकल्प वाले प्रश्न दिए गए, इनके आपको सही विकल्प चुनकर लिखना है। देखिए आ क्वेश्चन आपको दिया गया है, छत्तीसगढ़ का सबसे अधिक ठंडा क्षेत्र कौन सा है, यानी कि छत्तीसगढ़ का सबसे ठंडा क्षेत्र कौन सा है, आपको इसके बारे में बताना है। तो देखिए ऑप्शन दिया गया आपको, नंबर एक कांकेर, नंबर दो कवर्धा, नंबर तीन मैनपाट, नंबर चार अंबिकापुर। इनमें से सही विकल्प होगा छात्रों नंबर चार अंबिकापुर। अंबिकापुर जो है छत्तीसगढ़ का सबसे अधिक ठंडा क्षेत्र है। बारह नंबर क्वेश्चन हमें दिया गया है, तीजन बाई प्रसिद्ध गायिका है। तीजन बाई किसकी प्रसिद्ध गायिका है? नंबर एक कर्मा की है, नंबर दो पंडवानी की है, नंबर तीन भरथरी की है, नंबर चार ददरिया की है। तो इसका आंसर होगा नंबर दो पंडवानी। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन आपको दिया गया है, नरेश किस संधि का उदाहरण है। यहाँ पर आपको बताना नरेश जो है वे किस संधि का उदाहरण है। नंबर एक स्वर संधि का उदाहरण है, नंबर दो व्यंजन संधि का उदाहरण है, नंबर तीन विसर्ग का, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो देखो बच्चों, नरेश जो है वे गुण संधि का उदाहरण है, है ना। और गुण संधि किसके अंदर में आती है? गुण संधि आती है स्वर संधि के अंदर में आती है। तो इसका नंबर एक का ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, आप इसका आंसर लिखेंगे स्वर संधि। इसके बाद देखिए दा नंबर क्वेश्चन दिया गया है, सभागार है, है ना। सभागार किसे कहते हैं? जहाँ पर सभा आयोजित होती है, जहाँ पर कई सारे लोग उपस्थित होते हैं। तो देखिए बच्चों, प्रेक्षागृह होता है, प्रेक्षागृह भी क्या होता है? सभागार के अंदर आता है, इसमें भी कई सारे लोग उपस्थित होती है। वहाँ पर क्या होती है? सभा होती है। नाट्य कक्ष भी सभागार के अंदर आता है, सभा कक्ष भी सभागार के अंदर आता है। तो उसका ऑप्शन होगा नंबर चार उपरोक्त सभी, इसका करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। तीनों ही क्या होते हैं? सभागार के अंदर में आते हैं, तीनों में ही सभा आयोजित होती है। इसका देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, संधि के भेद होते हैं। संधि के कितने प्रकार होते हैं? तो देखिए बच्चों, संधि के तीन प्रकार होते हैं, तो इसका उत्तर आएगा तीन। इसके बाद देखिए बच्चों, इसका खंडवा में आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो देखिए बच्चों, आइए हम इसे सोल्व करते हैं। तो देखिए आर नंबर में आपको दिया गया है, मूल शब्द के बाद लगने वाला शब्द क्या कहलाता है? मूल शब्द के बाद लगने वाला शब्द कहलाता है प्रत्यय। सॉरी यहाँ पर देखिए गलत हो गया थोड़ा सा, तो आप इसका आंसर यहाँ पर करेक्ट लिखेंगे प्रत्यय।
मूल शब्द के बाद लगने वाला शब्द प्रत्यय कहलाता है और मूल शब्द के पहले से लगने वाला शब्द क्या कहलाता है? उपसर्ग कहलाता है। तो उसके करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा? इसका करेक्ट ऑप्शन आएगा यहाँ पर प्रत्यय। इसके बाद देखिए बच्चों बारह नंबर में आपको दिया गया है संगीत में खालिस्तान स्वर होते हैं। तो देखिए बच्चों संगीत में सात स्वर यहाँ पर होते हैं, तो इसका करेक्ट ऑप्शन आएगा सात। इसके बाद देखिए सात नंबर में आपको दिया गया है अपूर्व अनुभव पाठ के लेखक खालिस्तान है। तो देखिए बच्चों अपूर्व अनुभव पाठ के लेखक का नाम है तेत्सुको कोरिया नागी है। इसे मैंने देखिए हाईलाइट कर दिया हूँ अलग ही। इसके बाद देखिए बच्चों प्रश्न तीन में आपको देखिए लघुत्तरीय प्रश्न यहाँ पर स्टार्ट हो जाते हैं। तो देखिए बच्चों तीसरे प्रश्न आपको दिया गया है मत राही क्या है। तो देखो बच्चों क्वेश्चन में थोड़ी मिस, मुझे मिसलीडिंग लग रही है, क्योंकि देखिए बच्चों मतराही मुझे कुछ मिला नहीं है। देखिए बच्चों मतराही नहीं माता राही होता है। छत्तीसगढ़ में एक, एक त्यौहार है जिसका नाम है माता राही, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में कुछ मिसलीडिंग हो गई है। तो इसका जैसे ही मुझे करेक्ट आंसर मिलेगा मैं आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, ठीक है। तो आप इसका आंसर भी रहने दीजिए। इसके बाद हम देखते हैं प्रश्न चार, पेड़ पर चढ़ने के सुखद अनुभव को अपने शब्दों में लिखिए, है ना। क्या आपने कभी अपने जीवन में पेड़ पर चढ़ा है? तो आपने पेड़ पर चढ़ा है तो आपको क्या-क्या अनुभव मिले, आपके साथ क्या घटनाएं हुई, उसके बारे में यहाँ पर आपको अनुभव लिखना है अपने शब्दों में। तो यहाँ पर चाहे तो आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मॉडल यहाँ पर आंसर दे दी, दिया हूँ मैंने। हाँ, एक बार मैं पेड़ पर चढ़ा गया, यह बहुत ही रोमांचक अनुभव था। हालांकि चढ़ाई करते समय बिल्कुल भी नहीं डरता था, लेकिन एक बार ऊपर चढ़कर नीचे की ओर देखा, एक पल के लिए ज़रूर मैं डर गया था, मैं कभी गिरा नहीं था। ये मॉडल आंसर है, आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। जैसे कि मैं एक बार पेड़ पर चढ़ा था, आम के पेड़ पर चढ़ा था, वहाँ पर मैंने आम को तोड़ा, बहुत अधिक परिश्रम करने के बाद मैं पेड़ पर चढ़ा था। तो आम को तोड़ कर खाने के पश्चात मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मुझे उसमें बहुत ही सफलता मिली। इस प्रकार से आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं आपके जो भी अनुभव है। इसके बाद देखिए छात्रों प्रश्न पाँच में आपको टिप्पणी लिखना है ग्रंथालय और ललित कला पर। तो आइए हम देखते हैं सबसे पहले ग्रंथालय। डॉक्टर एस आर रंगनाथन भारत के ग्रंथालय विज्ञान के जनक ने ग्रंथालय की व्याख्या इस प्रकार की है। ग्रंथालय ऐसी सार्वजनिक संस्था या प्रतिष्ठान है जिसका दायित्व और कर्तव्य ग्रंथालय संग्रह की देखभाल करना तथा इन्हें लोगों को उपलब्ध कराना है जिसकी इन्हें आवश्यकता है। ग्रंथालय को हम किस ग्रंथालय को हम पुस्तकालय कहते हैं ना। ग्रंथालय का दूसरा नाम क्या है? पुस्तकालय। यानी कि ग्रंथालय में क्या होती है? पुस्तकालय जो संग्रह होता है उसकी रक्षा करना इसका कार्य होता है, है ना। और उन लोगों को उपलब्ध कराना जिसकी इन्हें आवश्यकता है, जो कि पुस्तकों को पढ़ने के इच्छुक होते हैं। इस प्रकार उपयुक्त परिभाषाओं से यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि ग्रंथालय में मानव विचारों के अभिलेखों का सुव्यवस्थित संग्रह होता है। इन अभिलेखों के भौतिक स्वरूपों में पांडुलिपि, पुस्तकें, पुस्तकें, पत्रिकाएं, ग्राफ, माइक्रोफिल्म, चार्ट आदि। इन अभिलेखों की व्यवस्था एवं सुरक्षा की जाती है जिससे भविष्य में उपयोगकर्ता द्वारा प्रभाव ढंग से उपयोग हो सके।
इसके बाद हम देखते हैं ललित कला पर टिप्पणी हम यहाँ पर देखते हैं। तो देखो बच्चों, निम्नलिखित सभी कला जो मानवीय भावनाओं को प्रदर्शित करता है वह ललित कला कहलाती है। यानी कि जो मानव है वह जो भावना को प्रदर्शित करता है वह क्या कहलाती है? ललित कला कहलाती है। इसके माध्यम से अलग अलग होती है। जो कला जिस खास माध्यम से पिरो जाता है उसे उसके अनुसार नाम दे दिया जाता है, है ना। ललित कला मन को सुखद अनुभूति तथा मन के सुकून के लिए है। यह मानसिक सुंदरता की ओर अग्रसर रहती है। ये भौतिक और उपयोगी तत्व से अलग तत्व है, है ना। इसे ये यानी कि इसे महसूस नहीं किया जा सकता, इसे छूकर महसूस नहीं किया जा सकता है, ये भौतिक नहीं है, है ना। जैसे कि देखिए बच्चों, ललित कला के प्रकार हम देख लेते हैं। नंबर एक में आती है वास्तुकला। वास्तुकला आपने देखा हो आर्किटेक्चर, किसी चीज़ का निर्माण करना, है ना, जैसे घर का निर्माण करना, है ना, ये क्या किसमें आती है? वास्तुकला यानी कि आर्किटेक्चर में आती है। नंबर दो मूर्तिकला, है ना, मूर्ति बनाने की कला को। नंबर तीन चित्रकला, पेंटिंग। नंबर चार काव्य कला यानी पोइट्री, है ना, कविता सुनाना, है ना, कविता लिखना। नंबर पाँच संगीत कला, जैसे म्यूजिकल आर्ट, है ना, गाना गाना, गाना के लिरिक्स लिखना, है ना, गाने के बोल लिखना, इस प्रकार जो भी कला होती है सब ललित कला में आती है। इसके बाद देखो जो छठवां प्रश्न हमें दिया गया है, यहाँ से लघुत्तरीय प्रश्न यहाँ पर शुरू होते हैं। संधि के परिभाषा लिखकर इसके प्रकार बताइए। हमें यहाँ पर संधि की परिभाषा लिखना है और फिर उसके हमें प्रकार बताना है। तो, तो देखिए बच्चों, संधि, संधि शब्द का अर्थ है मेल या जोड़, है ना। संधि का अर्थ क्या होता है? जुड़ना या फिर मेल या फिर जोड़, जुड़ना, है ना। दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार या फिर परिवर्तन होता है वह क्या कहलाता है? संधि कहलाता है। यानी कि जब दो या दो से अधिक शब्द आपस में जुड़कर एक नया शब्द बनाते हैं हम उसे क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। संस्कृत, हिंदी एवं अन्य भाषाओं में परस्पर स्वरों या वर्णों के मेल से जो उत्पन्न विकार को हम क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर उदाहरण दिया गया है, देखिए यहाँ पर देखिए दो अलग अलग तत्व है, सन और तोष, है ना। यानी कि जब यहाँ पर देखिए सम और तोष जुड़ करके बना है, संतोष बना है। देव और इंद्र जुड़ करके बना है, देवेंद्र बना है। भानु और उदय मिलकर के बना है, भानुदय बना है। इस प्रकार ये क्या होता है? संधि होती है। संधि तीन प्रकार की होती है, नंबर एक स्वर संधि, नंबर दो व्यंजन संधि, नंबर तीन विसर्ग संधि। अब देखिए बच्चों लास्ट आपको क्वेश्चन दिया गया है क्षेत्रीय, है ना, प्रश्न सात आपको क्वेश्चन दिया गया है, क्षेत्रीय लोकगीतों की कोई तीन विशेषताएं बताइए, है ना। तो हम यहाँ पर देखते हैं क्षेत्रीय लोकगीतों की विशेषताएं। नंबर एक में आपको दिया गया है कि लोकगीतों का कोई निश्चित लिखित नियम नहीं होता, यानी कि है ना, इसका कोई नियम नहीं होता, लिखित में नियम नहीं होता है। हालांकि एक विशिष्ट प्रतिरूप लोक संगीत में आवश्यक होता है। नंबर दो, लोक संगीत के गीतों में पुनरावृत्ति होती है, यानी कि बार बार शब्दों को रिपीट किया जाता है। गीत की पहली पंक्ति महत्वपूर्ण होती है और सामान्यतः अन्य पंक्ति को निर्धारण इसकी लय पर ही होता है। यानी कि पहली पंक्ति में जिस प्रकार लय होती है, जिस प्रकार उसे गाया जाता है, बाकी की पंक्तियाँ भी उसी प्रकार गाई जाती है।
नंबर तीन, कुछ लोक संगीत के गीत प्रश्नावली के प्रारूप में होते हैं। गीत के प्रथम पद में प्रश्न होता है और उसी गीत के अगले पद में उत्तर भी होता है। यानी कि देखिए, गीत के प्रथम पद में यहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है और उसके जो अगली पंक्ति है उसमें वहाँ पर उत्तर भी हो जाता है। अब यहाँ से देखिए दीर्घ प्रश्न, दीर्घ उत्तर प्रश्न यहाँ पर चालू होते हैं। तो देखो बच्चों, प्रश्न आठ आपको दिया गया है, दृढ़ निश्चय और कठिन परिश्रम से पेड़ पर अपने मित्र को चढ़ाने के बाद तोतो चांद और यासुकी चांद की खुशी को अपने शब्दों में यहाँ पर लिखना है। यानी कि जो तोतो चांद है और जो यासुकी चांद है उसने बहुत कठिन परिश्रम और दृढ़ निश्चय से अपने पेड़, अपने मित्र को पेड़ पर चढ़ा दिया था। चढ़ाने के बाद उन्हें जो सफलता मिली उससे उन्हें क्या खुशी मिली उसको यहाँ पर अपने शब्दों में यहाँ पर व्यक्त करना है। या फिर आखिर में आपको क्वेश्चन दिया गया है, लेखक ने ऐसा क्यों कहा होगा कि यह यासुकी चांद के लिए पेड़ पर चढ़ने का पहला और अंतिम अवसर था। तो यहाँ पर देखो बच्चों, जो आपको मेन क्वेश्चन है हम इसका आंसर देखते हैं। तो देखो बच्चों, तोतो चांद, तोतो चांद का अनुभव, तोतो चांद का अनुभव क्या था कि तोतो चांद स्वयं ने, स्वयं तो रोज ही अपने निजी पेड़ पर चढ़ती थी और खुश होती थी, परंतु आज पोलियो से ग्रस्त अपने मित्र यासुकी चांद को पेड़ की दुई शाखा तक पहुंचाने से उसे प्रसन्नता के साथ अपूर्व आत्मसंतुष्टि भी प्राप्त हुई। यानी कि जो तोतो चांद है वे रोज दिन अपने पेड़ पर चढ़ती थी, उसके पास निजी पेड़ था, खुद का पेड़ था और खुश होती थी। लेकिन आज उसने जो अपना मित्र है यासुकी चांद, वे क्या था, पोलियो से ग्रस्त था, पोलियो की उसको बीमारी थी, तो उसने उसका पेड़ पर चढ़ाया तो उसे बहुत खुशी प्राप्त हुई। अब हम देखते हैं यासुकी चांद का अनुभव। यासुकी चांद क्या था, पोलियो से ग्रस्त था। तो देखो बच्चों, यासुकी चांद को पेड़ पर चढ़कर अत्यधिक प्रसन्नता हुई, उसकी मन की इच्छा पूरी हो गई, उसने पेड़ पर चढ़कर दुनिया को निहारा, यानी कि दुनिया को उनने देख लिया। अब देखो बच्चों, छत्तीसगढ़ के निम्न स्थानों का हमें परिचय देना है। नंबर एक खैरागढ़, नंबर दो रतनपुर, नंबर तीन भोरमदेव। अथवा के बस अथवा इसका क्वेश्चन दिया गया है, छत्तीसगढ़ की प्रमुख लोक कथा के विषय में बताते हुए उनके प्रमुख गायकों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर देखो बच्चों, हम इसका मेन क्वेश्चन कहाँ से देखते हैं, हमें यहाँ पर निम्न स्थानों को परिचय देते हैं। देखिए नंबर एक में यहाँ पर आपको दिया गया है कि खैरागढ़। तो देखो बच्चों, खैरागढ़ जो है भारतीय राज्य छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले का एक कस्बा है। खैरागढ़ राज्य ब्रिटिश भारत के पूर्व मध्य प्रांतों का एक सामंती राज्य था। पनदद छत्तीसगढ़ के सबसे ऐतिहासिक स्थानों में से एक है। यहाँ के प्रमुख को, जो पुराने नागवंश राजपूतों के शाही परिवार से संबंधित थे, को अठारह सौ अट्ठानवे में एक वंशानुगत भेद के रूप में राजा का खिताब मिला। राज्य में एक उपजाऊ मैदान उपज चावल क्षेत्र शामिल थे। नंबर दो हम देखते हैं रतनपुर। रतनपुर छत्तीसगढ़ राज्य के बिलासपुर जिले में स्थित एक ग्राम और नगर पंचायत है। यह बिलासपुर शहर से 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। रतनपुर विभिन्न राजवंशों के शासकों द्वारा लाए गए विशाल ऐतिहासिक बदलावों का साक्षी रहा है। यहाँ प्रवेश करते ही है, है राजवंश के बाबा भैरवनाथ क्षेत्रपाल सिंह की एक नौ फुट लंबी मूर्ति देखने को मिलती है। मंदिरों की संख्या के कारण स्थानीय रूप से इस स्थान को छोटी काशी भी कहा जाता है। यह स्थान दुल्हेरा नदी के तट पर है। इतिहास भी हम देख लेते थे, देखिए बच्चों इसका क्या इतिहास रहा है, तो यहाँ पर आप इतिहास भी यहाँ पर देख सकते हैं। पूरा आपका यहाँ पर आंसर लिखना है। आखिरी में देखते हैं भोरमदेव। तो देखिए बच्चों, भोरमदेव मंदिर जो है छत्तीसगढ़ के कबीरधाम जिले में कबीरधाम से 18 किलोमीटर दूर तथा रायपुर से 125 किलोमीटर दूर चोरा गांव में 1000 वर्ष पुराना मंदिर है। मंदिर के चारों ओर मेकल पर्वत समूह है, जिनके मध्य हरी भरी घाटी में यह मंदिर है। मंदिर के सामने एक सुंदर तालाब भी है। इस मंदिर की बनावट खजुराहो तथा खजुराहो मध्य प्रदेश तथा कोणार्क के मंदिर के समान है, जिसके कारण लोग इसे मंदिर का मंदिर को छत्तीसगढ़ का खजुराहो भी कहते हैं। एक मध्य प्रदेश का खजुराहो है और दूसरा क्या है, छत्तीसगढ़ का खजुराहो है। यह मंदिर एक ऐतिहासिक मंदिर है। इस मंदिर को ग्यारहवीं शताब्दी में नागवंशी राजा गोपाल देव ने बनवाया था। ऐसा कहा जाता है कि गोंड राजाओं के देवता भोरमदेव थे एवं वे भगवान शिव के उपासक थे। भोरमदेव शिव जी का एक नाम है, जिसके कारण इस मंदिर को भोरमदेव नाम पड़ा। इस प्रकार आज के हमने इस वीडियो में हमने आपके सभी यहाँ पर प्रश्नों को उत्तर देख लिया। उम्मीद आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।